Hello dear students, welcome once again to this incredible platform of EduLover. Class ten surface area and volume के एग्जांपल नंबर फाइव के सॉल्यूशन पे हम लोग पहुंच चुके हैं, जो कि surface area and volume के एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू पे बेस्ट एग्जांपल्स हमें देखने को मिलता है। तो क्या है एग्जांपल नंबर फाइव, जैसा कि आपको स्क्रीन पे देखने को मिल रहा है। Shanta run an industry in a shed which is in the shape of a cuboid surmounted by the half cylinder. ये जो है हमारा cuboid है और उसके ऊपर half cylinder को रखा गया है, टोटल cylinder को नहीं बल्कि half cylinder को ऊपर से रखा गया है, ठीक है। If the base of the shed of the dimension is seven into fifteen, ये जो हमें दिया हुआ है सेवन इंटू फिफ्टीन दिया हुआ है, ठीक है, अच्छी बात है। क्या दिया हुआ है इसके बारे में भी बात करते हैं। And height of the cuboidal portion is eight metre, इसका हाइट दिया हुआ है, ये हाइट दिया है तो आपको देखने से पता चलता है लेंथ है, ये ब्रेथ है, ये हमारा हाइट देखने को मिल रहा है, ठीक है। Find the volume of the air that the shed can hold, ठीक है, उसके बारे में हमें बताना, वॉल्यूम बताना, उसके बाद आगे का क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं कि हमें गिवन क्या क्या है, ठीक है। गिवन पार्ट को लिख लेते हैं, तो लिखते हैं गिवन। गिवन गिवन में हमें क्या क्या गिवन है, तो सबसे पहले हमें दिया हुआ है लेंथ दिया हुआ है, लेंथ दिया हुआ है कितना, लेंथ दिया हुआ है, लेंथ कितना दिया हुआ है, that is fifteen metre, fifteen metre. उसके साथ साथ ब्रेथ हमें दिया हुआ है, ब्रेथ दिया हुआ है कितना, सेवन मीटर, सेवन मीटर। उसके साथ साथ हाइट हमें गिवन है, हाइट गिवन है, और ये हाइट कितना है, हाइट हमें मोटे मोटे अक्षरों में दिया है कि हाइट जो है वो हमारा है एट मीटर। ये हाइट जो है वो कितना है, एट मीटर हमें देखने को मिलता है, ठीक है। डायमीटर के बारे में अगर इसको हम लोग देखें तो ये जो इसका हमें ब्रेथ देखने को मिल रहा है, यही इसका डायामीटर है, यही इसका क्या है, डायामीटर है। तो अगर हम लोग लिखें diameter, diameter of cylinder, of cylinder, diameter of cylinder कितना दिया हुआ है, that is seven metre, seven metre. Therefore therefore हम लोग बोल सकते हैं कि इसका डायामीटर का रेडियस क्या होगा, डायामीटर का half, that is seven by two. और जो हमें हाइट दिया हुआ है, सॉरी इसका जो ब्रेथ है, सॉरी इसका जो लेंथ है, ये जो हमें क्यूब देखने को मिल रहा है, cuboid, सॉरी ये जो हमें cuboid देखने को मिल रहा है, cuboid का जो लेंथ है वही हाइट ऑफ the cylinder नहीं है, तो इसको इक्वल हम लोग लिख सकते हैं, equal to height of height of cylinder, height of cylinder. बोलिए लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं सर, बिल्कुल लिख सकते हैं सर। जो इसका लेंथ है वो इसका भी हाइट है, जो इसका ब्रेथ देखने को मिल रहा है वो इसका डायमीटर है, किसका, सिलेंडर का, ठीक है।
समझ में आ गया, समझ में आ गया। नाउ हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है, मोटे मोटे अक्षरों में हमें दिया हुआ है, बहुत अच्छे से यहाँ क्वेश्चन को पढ़ेंगे। हमें दिया है find the volume of the air that to be shed can hold. तो हमें हमें निकालना है वॉल्यूम को, है ना। हमें क्या निकालना है, वॉल्यूम निकालना है। तो हम लोग लिख लेते हैं, हम लोग लिख लेते हैं रिक्वायर्ड वॉल्यूम लिख सकते हैं, या लिख सकते हैं volume of volume of shed, है ना, इस टाइप से shed can hold, इस टाइप से लिख सकते हैं। वॉल्यूम, रिक्वायर्ड वॉल्यूम ज्यादा सही लगेगा, तो हम लोग सबसे पहले रिक्वायर्ड वॉल्यूम लिख लेते हैं। जब आपको इस टाइप से समझ में नहीं आया कि क्या लिखना है तो आप लिख सकते हो रिक्वायर्ड वॉल्यूम, एरिया पूछा है तो रिक्वायर्ड एरिया, ठीक है। तो हमने लिख लिया रिक्वायर्ड वॉल्यूम। रिक्वायर्ड वॉल्यूम हमें क्या चाहिए, तो हमें चाहिए volume of the cuboid, and required volume क्या होगा, that is volume of cuboid, volume of cuboid plus plus half half cylinder है ना, तो half into volume of volume of cylinder, volume of cylinder, ठीक। समझ आ गया, समझ आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। वॉल्यूम ऑफ cuboid क्या होता है, that is L into B into H plus half into volume of cylinder. Volume of cylinder कितना होता है, that is बिल्कुल पाई, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एच। अब वॉल्यूम वाला सारा का सारा कॉन्सेप्ट मैंने एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट वन के बेसिक्स में बता रखा है, तो वहां से जाकर आप देख सकते हो। Equals to volume of cuboid क्या होता है, L into B into H, length breadth height, यानी कि fifteen into seven into eight, ठीक है, length into breadth into height कितना हो गया, plus plus half into pi r square h, pi का value twenty two by seven into r, r का वैल्यू कितना है, आर इतना है सेवन बाई टू, तो हम लोग लिख सकते हैं seven by two into seven by two into h, h h का वैल्यू कितना है, that is height of the cylinder. Height of the cylinder कौन है, height of the cylinder that is fifteen, तो इक्वल्स टू हमने लिख लिया फिफ्टीन, है ना। अब मल्टीप्लाई किया जाए, क्या मल्टीप्लाई किया जाए, तो ये हो गया फिफ्टीन इंटू एट सेवन जा एट सेवन जा fifty six, fifty six plus, क्या कोई कैंसिल होगा टू के टेबल में, इलेवन टाइम्स सेवन से सेवन मर गया, ठीक है, तो इलेवन सेवन जा seventy seven into fifteen divided by, ये सब तो मर गया, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, ठीक है, ठीक है, अच्छी बात है, अच्छी बात है। तो अगेन हमें क्या देखने को मिलेगा, मल्टीप्लाई कर लें, फिफ्टीन फिफ्टीन है, फिफ्टीन कॉमन ले लेते हैं, देखते हैं कुछ होता है क्या। तो यहाँ हो गया फिफ्टी सिक्स और यहाँ पे हो गया seventy seven by four, seventy seven by four. तो हमारे पास आ गया फिफ्टीन इंटू बाई वन ले लेंगे, एल सी एम हमारा आ जाएगा फोर, तो हमारे पास कितना होगा सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर कैरी टू और फाइव फोर जा ट्वेंटी और twenty two plus seventy seven, seventy seven divided by four, तो हमारे पास आ गया फिफ्टीन इंटू ऐड कर लेंगे इलेवन इलेवन हो गया सेवन और टू, इलेवन हो गया सेवन टू नाइन और वन टेन, ठीक है, कैरी वन टू और one three, three divided by four, divided by four. अब मल्टीप्लाई करेंगे, फिफ्टीन वन जा fifteen, carry one, fifteen into zero that is one, fifteen three जा फिफ्टीन थ्री जा forty five divided by four, divided by four, ठीक है। अब इसको हम लोग करेंगे कैंसिल करना शुरू, तो कैंसिल करेंगे तो फोर के टेबल में वन टाइम्स में फोर, ठीक है, यहाँ पे फाइव तो फोर वन जा four, carry one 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 तो टू थ्री फाइव, तो हमारे पास कितना एट पॉइंट थ्री जीरो तो हो गया सेवन फाइव, यानी कि one one two eight point seven five कितना आ गया one one two eight point seven five, इतना क्या, इतना क्या मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर नहीं, अब हमें वॉल्यूम निकालना है तो मीटर क्यूब, मीटर क्यूब। ये जहां तक हमसे पूछा था वहां तक के लिए तो ये हो गया हमारा सॉल्यूशन, ये क्या हो गया हमारा सॉल्यूशन जहां तक के लिए हमसे पूछा गया था। क्वेश्चन को यहीं रखते हैं, इधर आपको समझ में आ गया है, इधर आपको समझ में आ गया, मिटाना शुरू करें, मिटाना शुरू करें, अच्छी बात है, अच्छी बात है, ठीक है। यहां तक तो आपका इतना वैल्यू आ चुका है। अब क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़िए, क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़िए। क्वेश्चन हमें क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन उतना तक तो हमें दिया था, further suppose the machinery is in the shed occupied the total space of three hundred metre square. तो हमें दिया है now now total space, total space occupied by machinery, total space occupied occupied by machinery, है ना, मशीनरी कितना दिया हुआ है वो हमसे दिया हुआ है that is three hundred three hundred metre cube, three hundred metre cube. ये तो हमें दिया हुआ है कि total space occupied by the machinery and there are twenty workers each of whom occupied about zero point eight metre cube. तो यानी कि हम लोग लिखेंगे total space, total space occupied occupied by occupied by men, है ना, या ऑक्यूपाइड बाय वर्कर्स लिख सकते हैं, ऑक्यूपाइड बाय वर्कर्स, है ना। वर्कर्स के थ्रू कितना स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, तो टोटल ट्वेंटी वर्कर हैं और एक वर्कर कितना है zero point zero eight metre cube जो है वो स्पेस को ऑक्यूपाई करता है। ये जो आपका आया है वो टोटल आया है कि इसका वॉल्यूम कितना है। एक जो है मशीनरी जो है उसमें मशीन रखा गया है वो इतना मीटर क्यूब आपका स्पेस लेता है, वर्कर जो है इतना मीटर क्यूब, मल्टीप्लाई कर दे, क्या मल्टीप्लाई कर दें, जीरो इधर चला जाएगा तो हमारे पास आ जाएगा two into zero point eight, है ना, टू, तो पॉइंट इधर हम लोग का हो गया, ये पॉइंट इधर शिफ्ट हो गया तो जीरो पॉइंट एट हो गया, तो यहां से आ जाएगा हमारे पास कितना one point six metre cube. तो हमसे पूछा है then how much air is in the shed, तो इस shed में एयर कितना बचा हुआ है, तो नाउ लिखेंगे, now Now air in the shed, air in the shed, air in the shed, air in the shed में क्या होगा, टोटल वॉल्यूम कितना है इतना one one two eight point seven five minus, अब इसमें से माइनस कर देंगे किसको, एक तो मशीन इतना ऑक्यूपाई कर रहा है थ्री हंड्रेड माइनस और वर्कर्स इतना ऑक्यूपाई कर रहा है that is one point six, minus कर दीजिए, जो भी होगा आपका आंसर देखने को मिलेगा। तो कितना हमें देखने को मिलेगा सर आंसर, तो चलिए चेक कर लेते हैं। हमारे पास है one one two eight point seven five minus इन लोग दोनों को ऐड कर लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा three zero one point six, zero कर लेते हैं ताकि यहाँ पे आसान हो जाए। फाइव में से जीरो तो फाइव, सेवन में से सिक्स तो वन पॉइंट, ठीक है, एट में से वन तो सेवन, फिर यहाँ पे टू में से जीरो तो टू, और फिर इलेवन में से थ्री डेट एट, तो एट टू सेवन कितना आया, that is eight two seven point one five इतना क्या metre cube, metre cube, and that is your required solution of the second question of this part, ठीक है। तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे से और सिंपल फॉर्म में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन किया है। हालांकि टेन मिनट्स और ट्वेंटी टू सेकंड हो चुके हैं कंप्लीट, लेकिन फिर भी I hope कि सारा का सारा क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से और सिंपल फॉर्म में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन किया है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एग्जाम्पल नंबर सिक्स के साथ। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, हर एक डाउट्स को क्लियर करेंगे बहुत ही आसानी से।